So hey guys once again welcome back to my channel dream editz zero one. तो कैसे हो आप लोग? होप करता हूँ हमेशा की तरह अच्छे होंगे। तो आज की वीडियो में हम लोग कुछ इस टाइप से Aesthetic Photo editing को कंप्लीट करने वाले हैं, जो कि आप लोग अपने मोबाइल के स्क्रीन पे देख सकते हो। तो इस पिक को मैंने कैसे एडिट किया है और आप लोग कैसे एडिट कर सकते हो वो सब कुछ इस डिटेल वीडियो में पता चल जाएगा। तो ट्यूटोरियल को पूरा देख लेना ताकि आप लोगों का जितना भी मतलब डाउट वगैरह है वो सब क्लियर हो जाएगा। और नेक्स्ट वीडियो आप लोग किस टॉपिक पे देखना चाहते हो वो मेरे को कंटेंट सजेस्ट कर देना ताकि मैं उस चीज़ पे वर्क कर सकूँ एंड एक स्पेसिफिक ट्यूटोरियल आप लोगों के लिए लेकर आ जाऊँ। तो फिलहाल इस वीडियो को देखो। So without wasting any more time guys let get start tutorial. हमारा पहला step black and white pic को कन्वर्ट करना है। तो आप लोग क्या करना है, डायरेक्ट यहाँ से आ जाना टूल वाले सेक्शन के अंदर, एडजस्ट टूल के अंदर आ जाना और यहाँ से सबसे पहले हम लोग सैचुरेशन को डाउन करेंगे। उसके बाद यहाँ से थोड़ा सा शेडो को माइनस कर लेंगे नौ हंड्रेड और उसके बाद आप लोगों को इरेजर टूल के अंदर आ जाना है, पिक को इन्वर्ट कर देना, नहीं तो आप लोग जस्ट क्या कर सकते हो, इरेजर टूल के ऊपर आके हार्डनेस को थोड़ा सा इंक्रीज़ कर लेंगे। और यहाँ पे गाइज मैं अपने लेग्स के ऊपर और मॉडल के फेस के ऊपर जितना भी इसका इफेक्ट आ चुका है इस चीज़ को मैं कंप्लीट करूँगा ताकि अपनी जो बैकग्राउंड है ना वो अलग से चमके एंड मॉडल ऐसा नहीं लगना चाहिए कि ब्लैक एंड वाइट हो गया है। तो इस चीज़ को आप लोगों ने कर लेना है। नाउ परफेक्ट, काफ़ी अच्छे तरीके से हमने इस चीज़ को कंप्लीट कर लिया। तो आप लोग सेम टू सेम कर लेना और फिर करना है राइट पे क्लिक। तो अभी आप लोग देख सकते हो आपकी जो पिक है ना पहले कुछ इस टाइप से थी एंड ये स्टेप करने के बाद आपकी पिक काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल हो जाएगी। तो ये स्टेप ज़रूर से फॉलो करना। उसके बाद गैलरी के अंदर आ जाओ और मैं जितना भी स्टॉक का यूज़ कर रहा हूँ सब कुछ मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो जाके डाउनलोड कर लेना। तो अभी हम लोग इकट्ठे दो पीएनजी को लेकर आएंगे एंड इसको लगाना है। तो इसको साइड करेंगे और wings वाली जो पीएनजी है इसको बढ़ा करके आप लोगों ने ऐसे एडजस्ट कर देना है। Now perfect, देख लेना अपने अकॉर्डिंग जो भी बेस्ट लगे। हम लोग इरेजर टूल के अंदर आएंगे एंड यहाँ से आप लोगों को हार्डनेस को थोड़ा सा इंक्रीज, साइज़ को माइनस और ये जो पीएनजी है इसको जस्ट आप लोगों ने कुछ इस तरीके से इरेज करना है। Now perfect, same इस तरीके से। एंड जो एक्स्ट्रा पार्ट आप लोगों का इरेज हो चुका है उसको रिस्टोर कर लेना। Now perfect, okay, काफ़ी सुपर लग रही है। उसके बाद राइट पे क्लिक कर देना और ये जो टेक्स्ट वाला पीएनजी अभी हम लोग इसको बड़ा करके यहाँ पे एडजस्ट करेंगे एंड फिर राइट पे क्लिक, डन। तो दो पीएनजी अभी हमने एडजस्ट कर दिया है। उसके बाद अगेन हम लोग गैलरी के अंदर आएंगे और यहाँ से आप लोगों को अपना बर्ड्स और क्रोन और एंजल फॉन्ट वाले पीएनजी को एडजस्ट करना है। सबसे पहले इस चीज़ को आप लोग थोड़ा सा ऐसे एडजस्ट कर सकते हो जहाँ पे भी आप लोगों का स्पेस हो। हम लोग इसका डुप्लीकेट लेयर बनाएंगे बिकॉज मैंने दो पीएनजी को इकट्ठे मर्ज किया है। क्रॉप पे चलूँगा मैं और यहाँ से एंजल रखूँगा, ओके, और इसको अपने टॉप पे एडजस्ट करना है मेरे को। Now perfect. उसके बाद अगेन क्रॉप पे चलेंगे। इस बार हम लोगों को अपने क्रोन एंजल क्रोन वाला पीएनजी को एडजस्ट करना है और इसको आप लोग अपने मॉडल के हेड के ऊपर काफ़ी परफेक्ट तरीके से कर देना। पिक को जूम और इस तरीके से ऐसे इन्वर्ट एंड फिर राइट पे क्लिक, डन गाइस। अभी हमारा इतना वर्क कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद आप लोगों को अपना विग्नेटी वाला इफेक्ट देना है जो कि काफ़ी ज़्यादा सुपर्ब लगेगी। तो गैलरी के अंदर आएंगे और यहाँ से आप लोगों को अपना विग्नेटी वाला पीएनजी को एडजस्ट जूम करके आप लोगों ने ऐसे लगा देना है जो कि काफ़ी ज़्यादा सुपर लग रही है। उसके बाद Aesthetic टोन को एडजस्ट करना है तो मैं आऊँगा इफेक्ट वाले सेक्शन के अंदर, एफएक्स में आऊँगा और यहाँ पे आप लोगों को ग्राइंड टू या फिर ग्राइंड थ्री देख लेना, आप लोग अपने अकॉर्डिंग जो भी मर्ज करे वो चीज़ को अप्लाई कर देना। तो मैं यहाँ से थोड़ा सा ग्राइंड थ्री या फिर ग्राइंड, हाँ ग्राइंड थ्री दे देता हूँ, परफेक्ट लग रही है। उसके बाद ये जो फेड लेवल है इसको आप लोगों ने सेवेंटी थ्री और इस चीज़ को करना मर्ज, अगेन राइट पे क्लिक। तो अभी आप लोग देख सकते हो जस्ट एक क्लिक में आप लोगों का जो ग्रीन वाला इफेक्ट है और हल्का हल्का ग्लिच वाला जो इफेक्ट है वो आ चुका है। और गाइस अगर आप लोग चाहते हो कि मेरे को अपने फेस के ऊपर नहीं रखना है तो इरेजर टूल के अंदर जाके फेस के ऊपर और हैंड के ऊपर से ये चीज़ इरेज कर सकते हो, जिससे मॉडल आपका काफ़ी क्लियर शो करेगा। अभी हम लोग चलेंगे यहाँ से ब्रश वाले सेक्शन के अंदर और मेरे को एक हार्ट को क्रिएट करना है। तो ये हार्ट थोड़ा थोड़ा हम लोग यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हैं। उसके बाद मेरे को थोड़ा सा स्टार वगैरह भी देना है जो कि ना काफ़ी परफेक्ट लगेगी, ज़्यादा भी नहीं देना। और फिर करना है राइट पे क्लिक, ओके। तो ये चीज़ हमारा कंप्लीट हो चुका है। तो अभी रह रहा है हमारा लास्ट वर्क, तो पार्टिकल्स वाली पीएनजी को एडजस्ट करेंगे, आएंगे गैलरी के अंदर, इसको करेंगे ऐड एंड इसको आप लोगों ने जूम करके काफ़ी परफेक्ट तरीके से लगा देना है। इस तरीके से वाइट वाइट वाला लाइन शो नहीं करना चाहिए। ऊपर चलेंगे, मल्टीप्लाई से कर देंगे, सॉरी जो ब्लेंड है नॉर्मल से स्क्रीन, नाउ परफेक्ट, फिर राइट पे क्लिक। अब थोड़ा सा आप लोगों को अपने अकॉर्डिंग इस चीज़ को मैनेज कर लेना है, तो मैं यहाँ से थोड़ा इसको इंक्रीज़ करूँगा, कॉन्ट्रास्ट को भी इंक्रीज़ कर दूँगा, शेडो वगैरह आप लोग माइनस करके देख सकते हो, तो रहने देना जीरो क्योंकि पहले हमने कर लिया था, काफ़ी अच्छी लग रही है। उसके बाद आप लोग कलर टोन को एडजस्ट कर सकते हो, मैं थोड़ा सा ब्लू टोन फोर परसेंट और फिर कर देंगे इस चीज़ को राइट पे क्लिक। डन गाइस, Aesthetic का जो वर्क है वो पूरा कंप्लीट हो चुका है। तो आप लोग एंड अभी आप लोग एक नॉर्मल पिक देख सकते हो। आफ्टर एडिटिंग हमने कुछ इस तरीके से लुक क्रिएट कर दिया जो कि काफ़ी ज़्यादा ओपी टाइप की लग रही है। तो इन्हीं गाइस स्टेप्स को फॉलो करके आप लोग अपने लिए एक पिक को रेडी कर सकते हो। ट्यूटोरियल कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बता देना और फ्यूचर में मैं इन सब टाइप की वीडियोस लेकर आता रहूँगा और Aesthetic रील से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस को कवर करता हूँ, तो एक बार प्ले लिस्ट ज़रूर से चेक कर लेना। अभी आप लोगों को एंड स्क्रीन पर भी दिख रही होगी।